नमस्ते दोस्तों, meri bhojanshala में मैं इंदु भावसार आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के साथ सेव अंगूर की बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी सब्जी की recipe शेयर कर रही हूँ। तो आइए दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। recipe अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। तो आइए एकदम स्वादिष्ट सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रख देते हैं और इसमें हम दो बड़े चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाता है, इसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, आधा चम्मच डालेंगे राई और अब हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक तेजपान का पत्ता लिया है, चार लौंग ली है, सात आठ काली मिर्ची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, दो हरी इलायची इसे हाथ से क्रश कर लिया है और एक बड़ी इलायची ली है, इसे भी हाथ से क्रश कर लिया है। तो सभी खड़े गरम मसाले को हम तेल में डाल देंगे। तो मसाले भूनते समय गैस को हमें बिल्कुल धीमा ही रखना है ताकि मसाले हमारे जले नहीं। तो मैंने यहाँ पर सभी मसालों को मिला लिया है। अब हम इसमें एक हरी मिर्ची डालेंगे बारीक कटी हुई, दो सूखी खड़ी लाल मिर्ची ली है, इसे भी डाल देते हैं। पाँच छः करी पत्ते लिए हैं, इसे भी डाल देते हैं। तो सारे मसाले को एक बार हम मिला लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे मसाले अच्छे से मिला लिए हैं और अब हम इसमें डाल देते हैं एक प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है। तो अब हम प्याज को लगातार चलाते हुए तब तक के पका लेंगे जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट नहीं दिखने लग जाता है। तो इसे बस हमें धीमी आंच पर इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। तो प्याज के पकने के बाद में अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच डाल रही हूँ धनिया पाउडर, आधा चम्मच लिया है हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लिया है पिसा हुआ गरम मसाला। और अब हम इन सभी मसाले को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सभी मसाले तेल में अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिसे धो करके रफली काट लिया है। तो टमाटर को भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो इसे मिलाने के बाद में अब हम इसमें डाल देते हैं नमक। तो मैं यहाँ पर आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर नमक को भी अच्छे से मिला लिया है। तो अगर हम नमक को टमाटर के साथ डाल देते हैं तो टमाटर बहुत जल्दी से पक जाते हैं। और अब हम इसे तीस सेकंड के लिए ढक देते हैं और टमाटर को सॉफ्ट होने देते हैं। तो तीस सेकंड हो गए हैं, टमाटर को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए तीस सेकंड में टमाटर बहुत ही अच्छे से पक गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं आधा गिलास पानी और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और अब हम इस कढ़ाई को ढक देते हैं और पानी में अच्छा सा उबाल आने देते हैं।
और ये देखिए, कुछ ही देर में पानी में बहुत ही अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब हम इस पानी में सेव डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम मोटे लहसुन के गांठे वाले सेव लिए हैं। तो सेव आप कोई से भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास सेव हो वो ले सकते हो, लेकिन सेव ज़्यादा बारीक नहीं होने चाहिए। अगर हम इसमें बारीक सेव डाल देते हैं तो ये पानी में जाने के बाद तुरंत घुल सकते हैं। तो आप इसमें सेव थोड़े मोटे ही डालें। एक कटोरे अंगूर डाला है, अंगूर को अच्छे से धो करके और थोड़ा छोटा छोटा काट लिया है। तो अब हम इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सभी को अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम इस सब्जी को ढक देते हैं और ढक करके हम इसे एक मिनट तक धीमी आंच पर पकने देते हैं ताकि अंगूर फूल करके सॉफ्ट हो जाए। तो अब हमारा एक मिनट हो चुका है, हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए, अंगूर फूल करके सॉफ्ट हो गए और सब्जी में से तेल ऊपर आ चुका है। तो अब ये हमारी सब्जी बन करके तैयार है। इसमें हम थोड़े से हरे धनिए के पत्ते डाल देते हैं और इसे भी हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इस सब्जी को हम गर्मा गर्म एक प्याले में निकाल लेते हैं। और ये लीजिए दोस्तों, हमारी बहुत ही चटपटी और एकदम टेस्टी सब्जी बनकर के तैयार है। तो आप एक बार सेव अंगूर की सब्जी बना करके खाएं और मुझे बताएं कि आपकी सब्जी कैसी बनी है। तो अगर आपको recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, meri bhojanshala को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे कि मेरी आने वाली हर recipe का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नई recipe के साथ और तब तक के लिए बाय।